हमने सीखा। पहला, एक घात वाले दो चरों से बने समीकरणों के आलेख सदैव सरल रेखा होते हैं, इसलिए एक घात वाले दो चरों के समीकरण को रैखिक समीकरण कहते हैं। दूसरा, जब दो चरों के रैखिक समीकरणों का आलेख दो प्रतिच्छेदी रेखाएँ होती हैं, तब समीकरणों का एक अद्वितीय हल होता है। तीसरा, जब दो चरों के रैखिक समीकरणों का आलेख दो समांतर रेखाएँ होती हैं, तब समीकरणों का कोई भी हल नहीं होता है। चौथा, जब दो चरों के रैखिक समीकरणों का आलेख संपाती रेखाएँ होती हैं, तब समीकरणों के अनंततः अनेक हल होते हैं। पांचवा, दो चरों के रैखिक समीकरण निकाय को निम्नलिखित रूप में लिखा जा सकता है। A one x plus B one y बराबर C one, A two x plus B two y बराबर सी टू। उपरोक्त निकाय में यदि पहला ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू हो तो रेखाएँ समांतर होती हैं। वह समीकरण निकाय का कोई भी हल नहीं होता है। दूसरा ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू हो तो रेखाएँ प्रतिच्छेदी होती हैं। वह समीकरण निकाय का एक अद्वितीय हल होता है। तीसरा, यदि ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू बराबर है सी वन बटा सी टू हो, रेखाएँ संपाती होती हैं, वह समीकरण निकाय के अनंततः अनेक हल होते हैं। वास्तव में दिए गए दोनों समीकरण एक जैसे ही होते हैं।